प्रिज मोहन सूरी नमस्कार मैं ब्रिज मोहन सूरी बॉटिवेशनल स्पीकर साइंग रन्त रॉइटर रेड़ बुक एक्सपर्ट स्वागत कर रहा हूं आपके इस चैनल में चैनल जिसका नाम है ब्रिज मोहन सूरी योट्यूब पर यदि आप टाइप करेंगे ब्रिज मोह जाता है इस चैनल में आप बहुत कुछ देख सकते हैं आज मैं आपके लिए एक नया विश्य लेकर हाजिर हूँ तो आएए शुरू करते हैं आज का नया विश्य अपने निवास पर प्रते दिन कीजिए यह टोटके इसे दरिदता भाग जाएगी आर्थिक तंगी नहीं रहेगी धन आने लगेगा परिवार के सदसे तरक्की करने लगेंगे आपके परिवार के जतने भी सदसे हैं उनमें ताल मेल बढ़ेगा प्रेम बढ़ेगा आपने नहीं आता है परिवार में वह महोल नहीं है जिससे की पूर्ण प्रेम छलगता हो तो क्या करना चाहिए वपार में दरिदता है यानि वपार में कमी है नोकरी में तरक्की नहीं है परिवार में आर्थिक तंगी है कर्जा चड़ गया है यह घर घर की कहानी है मैं आपको पहली बात यह समझ लीजिए कि जब भी आपका वपार जब भी आपका परिवार नीचे की और जाता है यानि वपार में कम ही आ जाती है परिवार में कलाकलेश बढ़ जाता है तो इसका अर्थ यह होता है कि इनमें नेगेटिव वाइब्रेशन आई है चाहे आपके ग्रह खर तो हमें क्या करना चाहिए हमें positive vibration का सहरा लेना होता है तो positive vibration कैसे मिलती है ये सब मैं आज आपको बताने वाला हूँ कि आप यदि ये टोटके करते रहें तो आपका परिवार खुश हाल रहेगा आपके बच्चे तन दुरुस्त रहेंगे बच्चे पढ़ते रहेंगे और ज फोत गंभीरता से विचार करने वाले हैं सबसे पहला सबसे पहला है कि अपने निवास पर दो टाइम सुब्य और श्याम को दिसी घी की या तेल की जोत अवशे पर ज्वलित करें प्रमात्मा के समक्ष जब आप जोत पर ज्वलित करते हैं तो इसका अर्थ ये होता है कि हम प्रमात्मा की नजर उतार रहे हैं आर्थी उतार ये आर्थी उतारने का मतलब यहीं होता है नजर उतारना और जब जोत लेते हैं आर्थी करने के बाद हाथ उपर फेर कर आपने माथे पर लगते हैं इसका अर्थ होता है कि हे प्रभू आपके सभी संकट मुझ पर आ जाएं। आप सोचेंगे भला ऐसे कैसे हो सकता है। हम सोच तो सकते ही हैं न आएं या ना आएं प्रन्तु हम अपने प्रमात्मा को दुखी तो नहीं देख सकते। उनका भी सुख तो मांगेंगे ही यदि हम अपना मांगते हैं तो उनका भी तो मांगेंगे। चाहे हम इतने काबिल हैं या नहीं है ये बात अलग है। लेकिन सोच तो बहुत बड़ी होनी ही चाहिए। तो हम जब प्रमात्मा की जोत उतार लेंगे उसके बाद अपने परिवार के सदस्यों की आरती उसी जोत से उत अपने किचन की आरती उतारिए अपने डाइनिंग टेबल की आरती उतारिए अपने बच्चों की किताबों की उसकी यूनिफॉर्म की सब की आरती उतारिए। इस एक टोटके से किया कराया बुरी नजर का लगना बहुत कुछ दूर हो जाता है। और एक असीम शक्ति एक बहुत बड़ी शक्ति आपको मिल जाती है, मैं आपको बताना चाहता हूँ कि आपके अंदर तो इतनी शक्तियां हैं, बहुत शक्तियां है आपके अंदर, मेरी कोशिश है आपकी शक्तियों को जागरत करना, मेरी कोशिश है आपको सुखी करना, मेरी कोशिश है आपके होठो पर मुस्क्राहट लाना थोड़ी सी मदद कीजिए मेरी जो मैं ये रोजाना टोटके उपाए बताता हूँ ये किया कीजिए आपको बहुत लाब होगा ये जोत वाला करके देखिए प्रति दिन कीजिए आपको बहुत लाब होगा इसकी के साथ दूसरा जो टोटका है वह है नमक का अपने हाथ में नमक लेकर अपने प्रमात्मा के नाम का सिम्रन कीजिए एक वीडियो मैंने पहले डाला था जिसमें मैंने पूर्ण रूप से विदिवत बताया था यदि वो विदिया आप नहीं करना चाहते तो आप एक मुठी नमक लीजिए पाठ कीजिए और थो उन रूप से नेगिटिविटी समापत कर रहा है इस पानी को सड़क पर नहीं फैकना है ये बात पहले सोच लीजिए इस पानी को रोड पर नहीं फैकना है इस पानी को फ्लश आउट करना है फ्लश में फैंक ये इससे भी आपके परिवार की बहुत बुरी से बुरी नजर उतर जाती है अब तीसरा टोटका यदि आप आर्थिक तंगी में हैं बहुत आपको लगता है कि आप आर्थिक तंगी में हैं आपको नुक्सान होता है आप आगे नहीं बढ़ते हैं प्रिवार में भोजन तक के लाले पड़े हैं, तो क्या करना है, मीठी रोतियां, जितने परिवार के सिदे स्दस्षे हैं, उनमें, महमानों को डाल लीजिया, यदि स्पॉझ कर लीजिया, पांच इस दस्य हैं आप तो हम उसमें दो महमान डाल लेते हैं साथ तो आपने 210 रोटी छोटी छोटी रोटी हैं बड़ी रोटी यह आपके चाहए मीठी रोटी तंदूर में ये तवे में कहीं भी लगवा लिजिए मीठा डाल के उस रोटी को जल परवा करते हैं पानी में म मापत होंगे, दूसरा आर्थिक तंगी भी दूर होगी, तो दो कारे करती है ये बात, तो इसका लाब आप ले सकते हैं, और बहुत बड़ा लाब ले सकते हैं, छोटा लाब नहीं, बहुत बड़ा लाब, अगला समझ लीजिए कि आपके निवास में जितने भी लॉकर हैं, चाहे वो लखडी के हैं, चाहे गोद्रे जलमीरा के हैं, चाहे किसी भी परकार के लोकर हैं, वो खाली नहीं होने चाहिए, यहां तो उसमें थोड़े बहुत पैसे रखिए, यहां फिर कुछ ड्राइफ रूट्स रख दीजिए, चाहे दो-दो दाने ही रख दीजिए, इस लेकर रखें, तो इसका बहुत अधिक लाब मिलेगा, और यह गुरु वर्ट ठर्सडे को रखें, तो बहुत अधिक लाब मिलेगा, बहुत अधिक शक्तियां आपको इससे मिलेंगी, और आप देखेंगे कि परिवार में खुशहाली बढ़ती जाएगी, इस के अतिरिक्त नेक्स्ट जो है वह मैं पताना जाता हूँ कि जब भी घर में वेतन आए, जब भी पैसे आए, किसी भी परकार से आए, उसमें से कुछ पैसे दान अवश्य कीजिए, इससे आपको लाब मिलेगा, और आपकी आर्थिक तंगी कभी नहीं होगी, यदि आप कहते हैं कि हम पर करजा है, बहुत करज है कैसे उतरे, तो मैं करज उतारने का एक सिंपल सा टोटका बताता हूँ, एक तो जब भी पैसा आए, उसमें से दान कीजिए, दूसरा, घर में जो खाना बनता है, उसमें से एक व्यक्ति का खाना, दो चपाती, एक कटोरी सबजी, किसी को वश्य दा कीजिए, अब लोग कह देते हैं भया किसको दान करें, घर में आपके काम करने वली आती है उसको खिला दिजीए, किसी गाएं को खिला दिजिए, कीडे मकोडों को खिला दिजीए, एक बाइट ही कीडे मकोड़ों के लिए तो एक बाइट ही बहुत है पक्षियों को खिला दीजिए ने तो बिखारी डूंड यह यदि फालल लेना है लाव लेना है तो भाई मेहनत भी तो करनी पड़ेगी आपको उनसा फॉरन में रहते हो बिखारी नहीं मिलेगा इंडिया म अपने परिवार में अपने सिर्हाने को वाइबरेट करें इजितने सतसे हैं उन सबके बिस्तर वाइबरेट करें इससे नेगटिविटी से मापत हो जाएगी बहुत अधिक शक्ति मिलेगी और सुबे सब के उठने से पहले घर में यदि नमक का एक बार पोचा लग जाए की दुन लगा दें यह दुन ऐसी होने चाहिए कि लोगों के कानों में भी न ऐसे खीच करना जाए बहुत प्रेम पूर्वक खलकी से दुन लगा दीजिए इससे भी गर का महोल जो है वह वाइब्रेट होगा पॉजिटिव वाइब्रेशन आएगी सब को सुख मिलने लगेग कैसे हम कहते हैं लंबा सांस लेगा ओम यह धवनी जहां तक जाएगी शुद्धी हो जाएगी यह धवनी जो लेगा वो शुद्ध होगा जो सुनेगा वो शुद्ध होगा जहां तक जाएगी वो सारे शुद्ध हो जाएगे वो मातावरन शुद्ध हो जाएगा तो इस प् कीजिए कुछ एक टोटके जो आप कर सकते हैं इनका बहुत लाब मिलेगा अब नवरात्रे भी आ रहे हैं नवरात्रों में मैंने बताया है तीन वस्तु में ले आए तो आपकी जिंदगी बदल सकती है तो वो तीन वस्तु में कौन सी है उसके लिए आप वीडियो देखिए नवरात्रों की डिस्क्रप्शन में मैं लिंक भी डाल दूगा तो वो नवरात्रों में वो तीन चीजें लगी ऐसा ही दिवाली आएगी मैं फिर वीडियो डाल लूँगा दिवाली में क्या करें कि आपको लाब हो शिवरात्री आएगी उसमें भी बताऊंगा एक तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए दूसरा फ्री का लाब लेना है तो जैसे लोग लंगर लगाते हैं ना खाना किलाते हैं बजन संद्या करते हैं दूसरे लोग सुनते हैं सभी को लाब मिलता है करवाने वले को भी लाब मिलता है ऐसे ही यह भी बजन संद्या है यदि आ कर आप बहुत बड़े बड़े लाव ले सकते हैं, आगे बढ़ सकते हैं, मैं जानता हूँ कि आपकी परतेक समस्या का हल भी जनम कुंडली में होता है, जनम कुंडली दिखाना एक अलग बात होती है, ये टोटके अलग बात होती है, जनम कुंडली से भी आप दिनों में, दि वीडियो अच्छा लगा है तो शेर कीजिए और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा क्योंकि सब्सक्राइब करने से ये वीडियो आपको आगे भी मिलते रहेंगे जब आप सब्सक्राइब कर देते हैं हमारा चैनल और साथ में एक का बटन आता है उसको भी दबा देते हैं एक बार ही करना होता है तो हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आपको लगातार मिलती रहती है यदि आप कोई सवाल करना चाहते हैं तो वटसेप पर कर सकते हैं प्रंथु जवाब आपको पांच ये शे दिन के बाद ही मिलेगा यद आप जनम पत्री भीजते हैं तो हम देखते हैं यदि उसमें कोई योग है तो समय लग जाता है यदि योग नहीं है तो फिर इमिजेटली उसका हम आपको बता देते हैं परंथु यदि योग है तो अच्छे डंग से देखकर ही बताते हैं परंथु जनम पत्री देखने मे चारें पाच दिन लग जाते हैं और उसके बाद फिर आपको बताया जाता है यदि उसमें योग है तो समय लगेगा या आपको नोटिफिकेशन बेज़ दी जाती है कि समय लगेगा आप जानते हैं कि हमारी जनम पत्री में बहुत सरे ग्रह होते हैं आप ये भी जानते हैं कि हमारी जनम पत्री में बहुत सरे योग होते हैं, आपने देखा होगा बहुत सरे लोग विदेश में जाकर भी सेट नहीं हो पाते हैं, बहुत सरे लोगों को बच्चा नहीं होता है, बहुत सरे लोगों का काम नहीं चलता है, बहुत सरे लोगों को कर खोने लगता है किसी तरह का कोई दुख नहीं रहता है तो हम मैं इजाज़त चाहूंगा और आशा करता हूं कि आप ये वीडियो और दिक सदिक शेयर करेंगे क्योंकि जितने लोग इसको देखेंगे उसका लाब आपको भी मिलेगा तो मुझे इजाज़त दीजिए नमस्का खुश रहिए और अपना ध्यान रखेंगें